मुझे पता है कि इस पर आपके विचार दिलचस्प है लालच के बारे में। मैं कॉरपोरेट के संदर्भ में लालच की बात कर रहा हूँ और इसके बारे में बात करते हुए कई रंग देखेंगे, पर मुझे यकीन है कि यहाँ मौजूद सभी लोग आपका नज़रिया जानने के लिए बहुत उत्सुक है।
If you use the word greed,
अगर आप लालच शब्द का इस्तेमाल करते हैं तो इसका मतलब है कि आप मार्केट इकोनॉमी चला रहे हैं, पर आपके दिमाग में कम्युनिज्म घूम रहा है। आप लालच की बात तभी कर सकते हैं जब आप एक कम्युनिस्ट हों। मार्केट इकोनॉमी में लालच की बात मत कीजिए, बेहतर कानूनों की बात कीजिए। अगर कोई रोज एक बिलियन डॉलर कमा रहा है तो उस पर टैक्स लगाइए। 900 मिलियन आप टैक्स लगा सकते हैं जो वैसे भी बढ़ जाएगा, लेकिन उसे इतना फायदा भी हो कि वो काम करता रहे, उसका जोश कम न हो। तो पूंजीवाद इसी तरह मैनेज होता है। यहाँ आप ये न कहें कि कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी की ये पूरी बात मेरे ख्याल से ये अजीब है, ये बस एक दिखावा है। उसके बजाय सरकार अगर प्रशासन के पास जरूरी समझ है तो आप सही किस्म की नीतियाँ ला सकते हैं जहाँ बिजनेस बेलगाम विकास कर सकते हैं, लेकिन इससे बाकी समाज को स्वाभाविक रूप से फायदा होगा। ऐसा आसान कानूनों से, टैक्स और दूसरे तरह के कानूनों से किया जा सकता है। बिजनेस के कानून ऐसा कर सकते हैं। सेवा की बात करने की जरूरत नहीं है, लालच की बात करने की जरूरत नहीं है। हर कोई गरिमा के साथ जी सकता है, क्योंकि अगर आप सेवा का फायदा लेते हैं तो आप अपनी गरिमा खो देंगे। अगर आप सेवा प्रदान करते हैं तो आप स्वर्ग जाते हैं। ये दोनों गलत हैं।
मेरे ख्याल से सदगुरु कह रहे हैं कि लाभ कमाना एक अच्छी वजह है और अगर आप इसे लालच कहते हैं तो वो लालच अच्छा है। और मेरे विचार से लाभ एक ऐसी चीज है जो
लालच अच्छा है। नहीं, अगर आप लालच की परिभाषा देखें, लालच क्या है? देखिए, कोई इंसान जो अपने ऑफिस या अपने घर पैदल जा रहा है, उसके लिए साइकिल पर जाने वाला इंसान जो उसे साइकिल पर ले जाने से मना कर देता है, वो एक लालची आदमी है। साइकिल चलाने वाला इंसान मारुति कार चलाने वाले को देखता है और उसे लगता है कि वो लालची है। सिर्फ अकेला आदमी मारुति कार चला रहा है, वो मुझे, उसके परिवार को और मेरे परिवार को मारुति कार में ले जा सकता है, क्योंकि भारतीय लोग ठूंस कर बैठ सकते हैं।
you know,
एक इंसान जो मारुति कार चला रहा है, जब एक मर्सिडीज या बीएमडब्ल्यू पास से गुजरती है तो वो कहता है, लालच का भद्दापन। एक इंसान जो बीएमडब्ल्यू चला रहा है, वो एक ऐसे इंसान को देखता है जो बुगाटी चला रहा है और उसे लगता है कि वो लालच है। तो लालच क्या है, इसकी परिभाषा को कौन तय करेगा? मैं कह रहा हूँ, जब आपने मार्केट इकोनॉमी को चुना है तो आपके जीवन में इस शब्द के लिए कोई जगह ही नहीं है। आप ये समझते हैं कि लालच ही प्रेरणा देने वाली ताकत है। अब ये कानून का काम है कि लालच को इस तरह मैनेज किया जाए कि आपके लालच का लाभ सभी को मिले। एक कहावत है, अफ्रीकी जातियों में एक कहावत है, जब शेर खाता है तो बाकी सबको भी खाना मिल जाता है।
तो अगर आप एक शेर हैं तो आपके पास बड़ी क्षमता है। जब आप भोजन करते हैं तो कानून को इस तरह से होना चाहिए कि अगर आप लाभ कमाते हैं तो सभी अच्छे से जी पाएं। लालच या सेवा या कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में बात करने के बजाय मुझे नहीं पता कि वे खुद को इन चीजों में क्यों भटका रहे हैं।
तो लाभ को ज्यादा करने पर ध्यान देना चाहिए, उचित रूप से टैक्स लगाएं और सभी को फलने फूलने दें।
हाँ।